एक दखा किसी शेकारी ने शेकार किया हिरन का वो लेके आया वह सुझे रहा हुए रसुल पार की खिद्बत ने गया रसुल नहीं का बच्चा है मेरे पास तो मैं आपकी नदर करता हु रसुल पार में कर लिया इमाम हसण मापिन वो पच्चा जो था आहू का वो इमाम हसण को दे दी इमाम हसण लेके घर गये अबर इमाम हुसें कि तोनो बच्ची थे हैं सौख आई इमाम हुसेन चार हिज्री में पैदा हुए है रसुल पाक 10 हिज्री में 11 हिज्री में उपात पाई ये उच्छे साल के देश हो तो आप देखा के बड़ा भाई इमाम हसन इमाम हुसेन से एक सार बड़े से के हिरनी का बच्चा अब लेकिया है तो अब वो भी आये इमाम हुसेन जी नाना जान हसन को अपने दिया है हिरनी का बच्चा तो मुझे भी चाहिए अब ये कह रहे हैं कि मस्जिद के दरवाजे की तरव लोगों ने देखा कि एक हिरनी अपने बच्चे को साथ दियर हुए आ रही है और उसने अपनी जबान में रसुल पार के पास आकर कहा कि या रसुल आल्लाह मैं जंगल में थी तो मुझे हातफِ खैबी से आवाद आई कि जल्दी रसूल की खिद्मत में पहुंचो और अपने बच्चे को रसूल की खिद्मत में अधिया करो ताकि हुसैन इस से पहले के उसकी आपकों से आंसो आ जाए या देर हो जाए तो ये अल्लाह की नजर में हुसैन अपना आजिम ही मिले जा रसुल पाक कभी बजार से जाते थे तो बात अफ़का किसी घर से रोने की वाज बच्चे के कहीं से आई गये परवाया इस बच्चे को कुछ ना कहा करो इस बच्चे के रोने की आवाज मेरे रोसने में से मिलती है रसुल पाक जा रहे थे रस्ते में स्वाबाभी साथ थे देखा एक बच्चे के रह एक बच्चा जो उसको एक प्रफिया, रसुले पापस को प्यार किया। तो आ या रसुलों आप इस बच्छे में क्या थासूसियत है। फर्माएंगे बच्छा जो है मिले हुस्यान से महबत रखता है। मैंने देखा एक दिन के हुस्यान के साथ इखे रहा है। हुस्यान चलते हैं तो हुस्यान की कद्रों की खाक को उठा उठा कर अपने सूरत पर इप्धे रहा है। तो कहते हैं कि ये हरी विवने मजाहिद है। तो रसूल हुस्यान से महबत करते हैं। और जो हुस्यान से महबत रखते हैं। उसकी लिए रिसुले पाक तौकीर करते है। स्वाथ पर रहाम्दौराद। बच्पन का वाक्या है। इमाम हुसैन फर्माते हैं कि मुझे बनी उमय्या के तावीद मेरे कत्र पर इत्मा करेंगे। और उनमें वर साथ पेश पेश होगा। इस माके को हुजैफा, रसुल के सावी उसर बूलने रखन किये। तो हुजैफा कहते हैं मैंने कहा क्या आप रज़र्ण रसूल क्या आप्ने रसूल से ये खबरा सकी है। परमाया नहीं। अब हुजैफा रसुल पाक की खित्वत भाड़े। का या रसुल आप मैंने ऐसा हुसैन से सुना। तो रसुल पाक ने फरमाया इल्मू इल्मू हुआ वृुल्मू विृ। फरमायाँ मीरा इ довольно हुसैन का इल्म है और हुसैन का इल्मू हो जानते हैं जो अब ही वाक्या नहीं हुआ, इस्कुफ़ी जानते हैं। इबादत के इसी, इबादत ऐसी के खुदा उन्द आलम के हजूर जब जाते थे तो चेहरे का रंग बदल जाता भाद वकाद हजार हजार रगद नमाज पढ़ते, पच्चीस के अदा हज़ किये, इसके बावजूद पैदल बादत जाते थे हज़ के लिए, पच्चीस हज़ किये, और सखावत कैसी, एक आराभी आया मदीने में उसने कहा कि मुझे किसी सखी और करीम का पता बताएं, लोगों ने कहा कि इमाम हुस्यम के हाँ चले जाएं, ये इमाम हुस्यम के मुझे बताएं, तो पता चला इमाम मस्चिर में, मस्चिर में आ गया, इमाम नमाज पढ़ते, वो शक्स जी था, वो खड़ा हो या उसने अश्यार पढ़ते, लम यखिब ल्योम मन रजाका वमन हर्रक मिन खल्क बाबकल हलका, अंत जवादुन वांता मुक्तमिदुन अबूका, कदकान, कात्ल फसका, कियता है, आज वो तुझ से उमीद रखता है, और तेरे दर्वादे पर आया है, तो नाउमीद नहीं होगा, आप सखी हैं, और हाजत मंदों की पनागा, और आपका बाब, अबूका, कदकान, कात्ल फसका, आपके बाब, फसकिन के कात्ल, यानि मुश्रकों, काफरों, अपसकों को वादे जहन्न करने वादे, तो इमाम हुसैन ने अपनी नमाज को मुफसर किया, और कोई होता तो शायद, नमाज और तुरानी कर देता, बाद रोग होते हैं, बाद और ढबावर के सामने किया जाता है, तो कुसे और ही जिक्ष़ हो जाता है, तो बार हाद, यह मैं इस लिए भी कहता हूं, कि सायदार जो है, उनको अपने में ज्यादा कुभी है पेला करने चाहिए, क्योंकि सेयद कहते हैं कि सही होना चाहिए, और फिर अपने अबाव उजदास से कुछ ने कुछ सिभात पर रसे ने आनी चाहिए, यह जो ना होके, पीशे पीशे भारते दिरें, फिर भी वो जेब हरकी न करें, तो इमान हुसें ने क्या किया, नमाज को मुक्सर किया, उसको साथ लिया, घर में आये, और कंबर से कहा, कि क्या है तरे पास, उसने कहा, फरदन रसूल, दोसों दिरम हैं जो आपने कहा था कि अब उन से ज्यादा मुस्तिक आँ गया है, अब दोसों दिरहम लिए और उसको एठेली में बांके, अब वो दर्वाजे में खड़ा है और शक्स, तो रवायत में है कि इमाम हुसें ने दर्वाजे की ओड़ से, यानि अभी जो अशार इमान हुसें ने पड़े हैं, वो ब ले रहें दर्वाजे की ओड़ से, और फर्मा रहे हैं, खुजहा फइन्य लएका मौता लिरून, इसको पकर लो, इसको ले लो, मैं तुझ से माजरत चाहता हूँ, खुजहा फइन्य लएका मौता लिरून, वाइलमु बएन्य लएका जू शुम शबका, हम तुछ से लेकिं लूओन फी सेरल गुदात उ असन कान समान अलैका मौन्ददग्या। फर्माते हैं अबी, हमारे हाथ में यही, अगर हमारा हाथ खुla होता, तो हम तुझ बर्द्यादा इक्राम करते हैं, ज्यादा अता करते। लेकिं वलकफो मिन्न कनीलननफका। कि अभी हमारे हाथ में हाथ तंग है यही कुछ है तो जमाना कहां से लाएगा ऐसे रस्कियां कि जो मुहताजों की खाज़तमंदों की इस तरह मदद करें और फिर साथ साथ माद़त करें और को बड़े बड़े लोगों ने देखे बड़ने ग्रैनी और क्या लेकिन मदेने में जब आते हैं लोग तो लोकिसका बकानेते हैं इसी खान्दान का इसी खानवादा इसमत तहारत का क्यों उस मा का फर्दंद है कि अगर दर्मादाएं पे कोई आ गया है और गर में कुछ नहीं है तो चादर बेरी कि जाओ इसको यहूदी के हां रह्म लगते अपनी हाज़त को पूरा कर लो जिएे कर्मादाएं इसमत तहारत कि अपनी है